हेलो गाइस एन वेलिकम बेक टू कोडमी टूप चैनल तो मैं आज ही इस वीडियो में आपको इस्टिंग फॉर्मेटर्स जो पाइटन में अवेलेबाल है इंट बिल्ड उसके बारे में आपको इन देटर्स में एक्सप्रेंग करूंगा एक्सिसका रुकार्मेंट की पड़ का और हम लोग विदावर्मेटर में थानमें क्या प्रोलम आ सकते हैं वह सारे डिर्स में आपको एक्सप्रेंग करूंगा तो आपको इस वीडियो के बाद इस टौप पर कोई भी डाउट तरहने वाले है तो इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं तो लेट बिगिन मैं एकजामपल लेता हूँ एक वडिसे बीडों टेक्लेर करता हूं में Aries वोट नेम डिकलेर करता हूं में नेम राहूल और इस टेकलेर करता हूं उसकर सपूस्ट किके है अभी हमें एक टेक्स्ट बनाना है माइन नेम इस माइन नेम लोग इसको आर्फूट में दिखना रेगा कि माइन नेम इस राहूल इन आई यार्स ओल्ड जब कभी इस चीज़ को डूं करेंगे तो हमें यह चीज में एर दिगा यह चीज को एड नहीं कर सकते हैं मैं आपको आपट दिखायाता हूं इसको मैं एर्र करता हूं तो cannot concatenate string not into string मतलब हम लोग जो एज के लिए हमें यहाँ पर एर्र दे रहा है तो इस इस्टू को solve करने के लिए हम लोग क्या करेंगे string formatter का use करेंगे तो इसको मैं comment करेता हूं तो string formatter के अंदर एक होता है single formatter multi land formatter मतलब multiple formatter और formatter with positions and keyword arguments तो वो सारी चीज़ हम तो one by one explain कोरूंगा मैं आपको तो सबसे पहले देखते है single formatter क्या होता है single formatter explain करने के लिए सबसे पहला से उसका syntax देख लेते हैं syntax क्या होता है syntax करता है कि जो भी हमें string मिला है string का एक parameter रहेगा dot format में तर यूज करेंगे हम लोग जो अपना python के लिए इंट बिल्ट है format और यहां पर प्यास रहेंगे values यह string formatter का syntax है जो हम लोग single formatter के लिए यूज करने वाले तो मैं यह एक्जामपल ले लेता हूँ suppose my name is curly braces open and close curly braces जिसका syntax है जो भी एक string रहेगा उस string में हम लोग यह चीज़ कर लेंगे my name is and जो भी पेटा में हम रिप्लेस करना है जो की change होगा constantly उस चीज़ को हम लोग यहां पे curly braces के अंदर replace करेंगी ठीक है use करके my name is this अभी मुझे यह यूज करना है string formatter तो मैं करूंगा string s.format रहता call कर दूंगा और हम यहां पास करना है values तो values करता है यहां पे name था अब इसका suppose हमें कभी user का requirement पड़ा कि हमें चीए कि हर एक बार message or fix format करना हो उसका जो output हो चेंज होते रहे depending upon the user input suppose हम अगर user authenticate करता है अपना user name password उसको एक OTP मिलता रहेगा तो जो OTP का message जो जाने वाला user को वो fix ना हो ठीक है fix OTP ना जाए जो भी OTP new generate होता है वो OTP उस string में replace होके उसको जाना चीए तो सपोज मैं अगर स्टिंग डेकलेट करता हूं कि योर one time पासवर्ड OTP OTP is यहां प्याया रहेगा OTP OTP में OTP डालने वाला हो ठीक है तो यह हो गया your one time password is and then this is the variable जो हम लोग यहां पर डालने वाले तो यह अपना एक format fix हो गया कि यह format अपर यूज करने वाले अभी जो भी OTP आये का सब्गोर मेरा OTP आता है generate होके 4443 4434 तो इस चीच को हम लोग कर सिक करेंगे आउपुट में S.format क्या यूज करेंगे OTP तो इस फार्म कर लेते हैं और देख लेते हैं your one time password is 4434 तो इस बहुत एजी concept है formatter का यूज करके हम लोग सिंगल फार्मेटर का इस सिनाडियो में हम लोग यूज कर सकते हैं मुल्टिलां इन्फार्मेटर कैसे जूज करेंगे मैं करा हाँ अंड़पर सब्सक्राइब हमें यूजर का नीम भी खेजना है और यूजश केसे किसे करेंगे टेक्स क्लिए डियर घ्र बाता हुंमें पने यह घ्र नाम दाल देंगे यह निजने यूर ओटीपी इस में आपका करेंगे ओटीपी यूज करेंगे टिके में विए भार फिलेट कर रहा हूँ नेम इस उकल टू सचिंग और ओटीपी इस उकल टू 5567 तो इसको में प्रिंट कर लाता हूँ ट्रेक्स्ट डॉट और मेट एक सब्सक्राइब नेम कॉमा ओटीपी यह मुल्टिपल फॉर्मेटर यूज करेंगे जो भी पैरामिटर से देने वाले इसको रिप्लेस करके यहां पर जो भी वेल्यू हम डालना है उस वेल्यू को हम लोग कॉमा से सेपरेट करेंगे बिसिकल कि यह ज़ो फॉर्मेट कईते हैं को भी तापल में एक्स्ट्रेक्स के लिलके का ओसे भी नेम यहां से भागा घाना चीक्षा एं पर जुसम की डिशा रिक्षा जींट वा यहां विद्चक्वा hem name का position क्या रहेगा 0 OTP का position क्या रहेगा 1 इसको में रॉन कर ले तो यह सचीन ज़र OTP is 5567 समझे मारा यह चीज इसके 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 अंदर हम लोग अगर हमें यह चीज को यूज करना रहेगा तो यह यूज कर सकते हैं अगर हमें इंडेक्स करना रहेगा यहां पर यहां पर इंडेक्स करना रहेगा तो वो चीज भी हम लोग यूज कर सकते हैं मैं आपको यह चीज इसी वीडियो में आपको पिताने वाला हूं कि अगर मुझे फॉर्मेटर करना है पॉजिशन बेज संबेच फॉर्मेटर यूजए पोजिशन के वीचिशन के बिच चीज़ को फॉर्मेट करना है आपको पर हलसी अगरा तेख्स लाता हूं सेम टेक्स लाता हूं अब इस चीज में क्या करेंगे अगर हमारे पास डेक्स ते यहа och डालना है मैंने यहाँ वन दाल सेता हूं शर्म के लिए अगर मेंके प्रवार्मेट करना त्यक्त टेक्स्ट का यह टेक्स्ट को में कहां करूंगा अंदर यूज करूंगा आखी पाहर आप इक लिए ठीक है डिया दिस योर्ट पी इस वेल्ट अपनों क्या करने के फॉर्मेट तो अगर मैंने OTP पहले रख दिया और नाम मैंने बाद में रखा तो इस चीज़ को मैं रून करूंगा तो ओपूर्ट का जगा डिया 2345 यूरो टीप इस सूरज तो यह गलत हो गया इस चीज़ को हम लग पोजिशन बेस्ट प्रमेटर से स्वाल कर सकते हैं यह इस चीज़ को तो मैं दिखा तो एक्जामपल तो यह दिया 2345 यूरो टीप इस सूरज इसको कैसे करेंगे मैंने आपको पढ़ेब जादा टपर कहता है इंडेक्स बेस तो इसका इंडेक्स करेंगा 0 इसका इंडेक्स करेंगा 1 तो हमें यह चीज़ जो है यहां पर अप्लाइ करना है तो का इंडेक्स क्या रहेगा 1 & OTP का इंडेक्स क्या रहेगा 0 सुम्हाया यह चीज़ से यह सूल हो जाएगा अपना प्रेक्स क्यों प्रेक्स क्यों प्रेंटर यहां पास किया उसी चीज़ को हम लोग इधर भी पास करके उसी चीज़ को सॉल्ट करा सकते हैं तो मैं पर बाता हूं कीवर्ड बेस्ट फॉर्मेटर बहुत इजी दी कंसेप्ट कुछ भी डाप्टर आपने कमेंट कर सकते हैं मैं उसको जरू रिप्लाई करूंगा ठीके ओके तो मैं आपको क्या दरता हूं प्रेंट की चीज़ कर लेता हूं ठीके डियर यहाप क्या आना चाहिए नेम आना चाहिए और यापर यापर क्या आना चाहिए एज थिक रहे हैं पर क्या नहीं दौट फॉर्मेट रहेंege और हम लोग क्या पर क्या यूज करने वाले keyword keyword basically क्या होता है कि name and उसका values बतब key value pair समझ लो सुमझ लो key value pair को as a key value pair उसको underestimate करो suppose कि मैं आपर दालता हूँ age दालता हूँ कोई बात नहीं मैं starting में age दालता हूँ age जो है इसका 30 दालता हूँ यहाँ पे name जो है उसका around डालता हूँ ठीक है और this is run automatically जभी यह run होगा तो क्या होगा जब name का key है उसका value क्या है वो finite करेगा उसको यहाँ पर replace कर देगा age उसका value क्या है वो finite करेगा उसको replace कर देगा ठीक है तो इसको run कर दालता हूँ your OTP is 30 sorry यहाँ पर age है 30 so this is 30 तो position based formatter का भी उसको जब हमें position यूज करना आगे इंडेक्स इस पर कर देख करना है इंडेक्स के बेसिस पर उसकिस्त में हम लोग position based formatter यूज करेंगे और keyword based formatter का भी उसको जब हमें keywords and उसका key and उसका value पता रहेगा तो हम लोग keyword based formatter यूज करेंगे तो ये एक formatter का example होता है अपने string के अंदर और इसमें एक importance formatter होता है f string ये latest formatter है मतलब ये थोड़ा update होके आ रहे है ये यूज करते है latest formatter जो अपना है f string उसको बहते है f string formatter तो उतका syntax कैसा होता है वो कुछ इस तरह है f double quotes केंदा जो भी string रहेगा वो string डाल देंगे हम लोग और जो भी value रहेगा वो सब शिज़े इस ही केंदा हम लोग कर सकते हैं ठीक है में example लेके साहता है आपको बहुत उसे समझना आ रहेगा मैं सबकोल मैं क्याता हूँ आपको नेम राहुल एच इस वोटे मैं क्याता हूँ प्रेंट f string formatter को युच करेंगे f double quotes and then text जो रहेगा वो text उच करेंगे so my name is this and I am 5 years old ठीक है so my name is f string डिट करने के लिए जो भी हमारा parameter रहेगा वो चीज़को इज़री directly replace कर देंगे format method यूज नहीं करना है चीज़ में ठीक है और यहां पे डाल देंगे my name is Rahul and I am 40 years old ठीक है यह latest string का method है जो कि हम लोग भी python के अंदर new upgrade हुआ है ठीक है यह method हम लोग यूज करते है f string formatter instead of format method तो बस आज के इतना है अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जड़ो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी जो पाइटों सिखना चाते हैं तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ सो टेक केर एंड बाई बाई